तो भाई लास्ट वाली वीडियो में आपने देखा कि हम लोग जैसल मेर पहुँच गए थे इस वाली वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ डेजर्ट सफारी और हम लोग जिंगलने वाले हैं जैसल मेर से जोत्पूर के लिए तो वाई ये कैमल राइड वाला जो पाट है वो काफी मजा आया और शाम के टाइम पे डेजर्ट बहुत ही जादा बहुत जादा ब्यूटिफूल लगता है ट्रस्ट में आपको अगर यहाँ पे आना है ना तो यह जो टाइम है पाट से लेके साथ बजे के बीच में यह आप तो हमारा जो राइड था ना वो सिर्फ संसेट पॉइंट तक था लेकिन वहाँ पे काफी पेड काफी सारा कच्रा था असपास में तो अंकल ने हमें बोला कि मैं आपको एक अंदर के साइड लेके जाता हूँ जहाँ पे आपको पूरी तरीकी से रगिस्तान देखने तो वी वर लाइक ओके और टोटल बिल जो हमारा वहाँ पे हुआ वह साड़े साथ सो रुपे का हुआ जाके वापस आने के लिए लेकिन दा एक्सपिरियंस वस वेरी गुड और इस उट का नाम था लकी और सुरुती ने अंकल से पूछा कि क्या वह लकी के साथ चल सकती है तो अंकल ने हाँ बोल दिया और ये रहा कुछ ब्यूटिफुल सा नजारा काफी अच्छा एक्सपिरियंस रहा हमारा यहापे वी रियली लवट इट और इंस्टा 360 यूज करने में काप और भाई हम लोग ने फोटोस भी काफी सारे कीजे और भाई डेजर्ट सफारी तो नहीं कर पाए विकाज आफ ताइम लिमिटेशन बट एंजोई बहुत किया और एक छोटे से स्वागत सरीमानी के बाद होटेल के शाम वाले जो प्रोग्राम्स होते न वो शुरू होए और आपको काफी शान्त काफी अच्छा लगेगा यहापे पूरा गाव वाला जैसल मेर वाला जो वाईब अगर आपको एंजोई करना है न तो यह जो शाम वुले प्रोग्राम्स होते न वो इसमें आपको दिखेंगे जैसे आखो से सुय उठाना ब्लेड उठाना वो सब चीज़े दिखेगी बट दिन यूनो दिस इस टालेंट तो वो लोग काफी अच्छी तरीके से इसे मैनेज कर लेते है इट वस ब्यूटिफुल नाइट तो यह मालरा हेरिटेज वाला जो प्रोग्राम था न यह इवनि तो वैसे अगर आप जैसल मेर आने के बाद डेजर्ट में अगर आते हो ना तो यह मालरा हेरिटेज वाला कैम्प उसके शाम के प्रोग्राम यह डेजर्ट और यह फील बिल्कुल भी मिस मत करना इसलाइफ टैम मेमरी ट्रस्ट मे और इसी के साथ खतम हुई हमारे यहापे जैसल मेर में हसीन शाम